Hello everyone, welcome to our YouTube channel Momentum Physics. Momentum Physics YouTube channel पर आप सभी लोग का स्वागत है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोग Projectile Motion को डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो हम लोगों का lecture series चल रही है IIT JAM Physics parents के लिए, IIT JAM Physics वालों के लिए एक हम लोग lecture series चला रहे हैं, Mechanics के topic के ऊपर हम लोग चला रहे हैं। तो ये Mechanics का हम लोगों का आज कौन सा लेक्चर है, Mechanics का lecture नंबर टू है, ठीक है। तो इसको आगे स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोगों को क्या डिस्कशन करना है, Projectile Motion के बारे में आज हम लोगों को डिस्कशन करना है इस लेक्चर में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। तो Projectile Motion को हम लोग समझते हैं। तो Projectile Motion हमारा बेसिकली काइनेमेटिक्स का जो हम लोग अभी पढ़ा था हम लोगों ने lecture वन में, काइनेमेटिक्स को यानी कि वन डी मोशन को हम लोगों ने पढ़ा था। तो Projectile Motion जो है हमारा काइनेमेटिक्स के जो टू डी मोशन होता है उसका एग्जाम्पल है, एक तरीका है, आ, यानी कि Projectile Motion kinemics का टू डी मोशन की तरह है हमारा। क्लियर है, ये हमारी चीज़ें हैं। अब इसके बाद Projectile Motion हमारा क्या होता है उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जानते हैं, समझते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो देखिए प्रोजेक्टाइल हमारा क्या होता है कि किसी बॉडी को अगर हम लोग स्पेस में फेंकें कोई वेलोसिटी से, ठीक है, वो हमारी ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में मूव करती है और फिर वापस जो है आ, नीचे आ जाती है, यानी कि उसमें कोई फ्यूल और इंजन फ्यूल नहीं लगा होता है, ऐसे फेंका और फिर वो वापस ग्रेविटी के ऊपर तक जाती है, फिर उसके बाद वापस आ जाती है और जो वो पाथ फॉलो करती है, यानी कि इसको किसी वेलोसिटी से फेंकेंगे तो ये जो पाथ फॉलो करेगी ये कुछ इस तरह से करेगी, यहाँ तक जाएगी, फिर ऐसे यूँ करके वापस ऐसे आके गिर जाएगी। कोई भी चीज़ को अगर हम लोग इस तरह से फेंकेंगे, थ्रो करेंगे, ठीक है, ये हमारा Projectile Motion होता है। तो Projectile Motion में कुछ खास बातें होती हैं, उसको हम लोग समझते हैं और हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो देखिए Projectile Motion में हम लोगों ने क्या करा है, जैसे हम लोगों ने Projectile Motion को मैंने जो है इस तरह से यूँ बना दिया, ये हम लोगों को कोई बॉडी Projectile Motion कर रही है। तो जो ये हाइट है हमारी, ये तो ये हमारी मैक्सिमम हाइट कहलाती है, और जो ये डिस्टेंस है हमारी, ये हमारी कहलाती है रेंज। ये क्या कहलाती है, ये हमारी रेंज है, और ये हमारी कहलाती है मैक्सिमम हाइट। कौन सी हाइट कहलाती है, मैक्सिमम हाइट। तो यानी कि तीन ही हमारे जो है पैरामीटर्स इसमें हम लोगों को डिस्कस करने रहते हैं। एक रेंज कितनी है, यानी यहाँ से फेंका गया और यहाँ पर जाके गिरी तो रेंज कितनी है, मैक्सिमम हाइट यानी सबसे ऊंचाई पर जिस पॉइंट पर गई तो वो कितना हमारी ऊंचाई थी। और इसके साथ साथ एक चीज़ यहाँ पर और हम लोग डिस्कस करते हैं, वो है टाइम ऑफ फ्लाइट, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने में आ, उसने कितना टाइम लिया, तो इसको बोलते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट। हवा में कितना टाइम लिया, हवा में जित, बॉडी जितनी कितनी देर रही, तो इसको टाइम ऑफ फ्लाइट हम लोग बोलते हैं, ठीक है। आ, <clears throat> तो अब जो है हम लोग आगे चलते हैं और इसको बहुत अच्छे से डिटेल में हम लोग समझते हैं। तो देखिए ये टू डी मोशन है, पहली चीज इसमें ये याद रखनी है आप लोगों को कि ये एक टू डी मोशन है और इसमें दो तरह के मोशन होते हैं जिनको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Projectile Motion में अगर ब-, जिन बच्चों को प्रॉब्लम होती है और वो चाहते हैं कि Projectile Motion में वो मास्टर बन जाए और कोई प्रॉब्लम ना आए, तो Projectile Motion को दो अलग तरह के मोशन से आप लोगों को समझना पड़ेगा, ठीक है। एक वर्टिकल मोशन समझना पड़ेगा और एक आपको हॉरिजॉन्टल मोशन, दो तरह के उसमें मोशन होते हैं। आप उनको अलग-अलग करोगे तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो जाएगा। जैसे सपोज करिए ये हमारा Projectile Motion है, हम लोगों ने, आ, किसी वेलोसिटी से हम लोगों ने इसको यहाँ पर फेंका है और इसका जो ये हमारा इस एक, ये है, ठीक है, तो ये एंगल जो है मान लीजिए थीटा है, तो ये वेलोसिटी का हमारा कंपोनेंट लेंगे तो ये हमारा we cos theta हो जाएगा, ये वाला कंपोनेंट लेंगे तो ये हमारा we sine theta हो जाएगा। ये दो हमारे कंपोनेंट हो जाएंगे, ये अगर थीटा है, ये अगर वी से फेंका गया और ये हमारा एंगल थीटा है, क्लियर है, यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, ये सारी चीजें समझते हो, ठीक। अब देखो जरा इसको समझना, एक मोशन क्या हो रहा है, एक तो बॉडी ऊपर जा रही है, ठीक है, और एक बॉडी हमारी इधर जा रही है। तो जो ऊपर जा रही है उसमें एक खास बात है कि एक्सेलरेशन जो हमारा लग रहा है वो ग्रेविटी लग रही है, <coughs> यानी कि, अ, एक्सेलरेशन हमारे ड्यू टू ग्रेविटी लग रहा है, यानी कि ग्रेविटी। तो इसको करने के लिए क्या करना है कि काइनेमेटिक्स में याद होगा कल हम लोगों ने कुछ चीज़ों को डिस-, कल का मतलब lecture 1 में हम लोगों ने कुछ चीज़ों को डिस्कस किया था लास्ट टॉपिक पे, तो उन्हीं को आपको समझना पड़ेगा। यानी कि कोई, अ, जो हमारा ये ऊपर तक जाएगा, किसी अगर वेलोसिटी से फेंकें ऊपर तक जाएगा फिर नीचे आएगा, कितना टाइम लगेगा, ये सारी चीज़ें जो हम लोगों ने बताई थी, मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आई थी, ठीक है। और एक हम <coughs> सॉरी, एक हमारा मोशन होगा हॉरिजॉन्टल मोशन, इसमें हमारा कोई नो एक्सेलरेशन एक्स, कोई किसी भी तरीके का कोई एक्सेलरेशन नहीं लगेगा। सपोज करिए मैं आपसे पूछूं कि यहां से, अ, यहां तक, अ, उसने कितनी डिस्टेंस ये वाली कवर करी है, अगर ये एक्स है और मैं आपसे एक्स पूछूंगी उसने एक्स कितनी देर में कवर करा है, तो आप सिंपली क्या करोगे, अ, एक्स आपको निकालना है, तो वेलोसिटी जो ये वाली हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी थी, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी थी we cos theta, तो आप सिंपली कह दोगे x is equal to v cos theta, और यहां से यहां जाने में जो टाइम लगा इंटू टी। तो ये सिंपल सा हमारा फॉर्मूला जो हमारा एकदम बेसिक से नाइन्थ क्लास वाला जो हमारा फॉर्मूला होता है हॉरिजॉन्टल मोशन में वो लगेगा, और वर्टिकल में हमारा क्या लगेगा, वर्टिकल में ग्रेविटी वाला जो काइनेमेटिक्स की वन डी प्रॉब्लम थी वो उसका एप्लीकेशन हमारा यूज लगेगा, ठीक है। तो जो हमारी वेलोसिटी थी पहले तो ये समझ लीजिए, आ, हम लोग इसको अलग-अलग करते हैं। तो एक काम करते हैं, हम लोग सबसे पहले वर्टिकल मोशन को समझते हैं और फिर हम लोग उसको, आ, स्टडी करते हैं, ठीक है। तो वर्टिकल मोशन को हम लोग समझते हैं। तो वर्टिकल मोशन में हमारे क्या है, मान लीजिए इनिशियल वेलोसिटी ऊपर फेंकने वाली वेलोसिटी कितनी थी वर्टिकल वाली, you we sine theta, वही we sine theta थी। अब मैक्सिमम हाइट वो कितनी कवर करेगा अगर मैं आपसे पूछूं तो आप लोग ये काइनेमेटिक्स में पढ़कर आए होंगे, मैक्सिमम हाइट वो कवर करता है u square by two g, यानी कि किस ऊंचाई से फेंका गया है, तो v sine theta upon two G, V sine theta का स्क्वायर, तो हमारा एच जो हमारी मैक्सिमम हाइट निकल कर आ जाएगी वो हमारी निकल कर आ जाएगी V square sine square theta upon two G. यानी कि एक पैरामीटर तो हम लोगों का निकल कर आ गया बड़ा आसानी से, आ, मतलब बहुत ईजिली हम लोगों का निकल कर आ गया, कोई प्रॉब्लम हम लोगों की नहीं हुई, ठीक है। ये बहुत ईजी था, मैक्सिमम हाइट निकाला बिल्कुल हम लोगों ने उसका मतलब हॉरिजॉन्टल हम लोगों ने देखा ही नहीं। हम लोगों ने क्या माना कि किसी को कोई, हम लोगों ने जो अपने इसको करा है, हम लोगों ने ये माना कि v sine theta से हम लोगों ने इसको ऊपर फेंका है और ये किसी मैक्सिमम हाइट तक यहाँ तक ऐसे गया है, ठीक है, किसी मैक्सिमम हाइट तक यहाँ तक ये गया है, ठीक, डन। तो ये हमारी एच मैक्सिमम है, क्लियर है। तो वर्टिकल मोशन हम लोगों ने इस तरह से माना है। अब जरा कुछ काम की बात समझिए, lecture 1 को अगर जिन बच्चों ने नहीं देखा है तो lecture 1 को जरूर देख लेंगे, उससे जो है उनके बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो मैंने कल क्या, वही लास्ट, अ, lecture 1 में हम लोगों ने क्या डिस्कस करा था, अ, अगर आप लोगों को याद होगा, अ, तो मैंने ये कहा था कि ये हमारा यहाँ पर ऊपर जाता है, फिर एक वक्त आता है यहाँ पर वेलोसिटी उसकी जीरो हो जाती है, फिर वो वहां से नीचे आना ऐसे स्टार्ट होता है, तो यहाँ पर यूं जाता है और फिर ये ऐसे इस तरह से आता है। और मैंने ये भी कहा था कि ये दोनों हमारे जो मोशन होते हैं, पहला वाला जाने वाला और आने वाला सिमेट्रिक होते हैं। मैंने ये भी बात करी थी कि ये दोनों हमारे सिमेट्रिक होते हैं। और मैंने ये भी बात करी थी कि जो टाइमिंग लेते हैं, यानी कि ये टाइमिंग टी वन लेगा और ये टी टू लेगा और ये दोनों हमारे बराबर होते हैं। और मैंने ये भी बताया था कि जब ऊपर जाता जाता उसकी स्पीड कम होती जाती, कम होती जाती, कम होती जाती है, एक वक्त आता है कि उसकी स्पीड एकदम जीरो हो जाती है, यानी कि फाइनल वेलोसिटी। और फिर उसके बाद जब उसका दूसरा फेज स्टार्ट होता है तो वहां पर हम लोग ये कहते हैं कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी हम लोग की जीरो है, फिर वो उसकी स्पीड बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है और मैक्सिमम स्पीड के साथ वहां पर जमीन में टकराता है। तो इस तरह का हमारा मोशन होता है। और मैंने ये भी बात समझाई थी कि यहाँ इस इंस्टेंट पर देखेंगे तो जो वेलोसिटी होती है वही इस इंस्टेंट पर यहाँ पर भी वही वेलोसिटी हमारी होती है। तो जब ग्रेविटी यानी कि जी पर एक्ट करता है तो वेलोसिटी हमारी क्या होती है, वेलोसिटी हमारी चेंज करती रहती है, वेलोसिटी चेंजेस चेंज करती रहती है, ठीक है। और वेलोसिटी कितनी चेंज करेगी, जीरो से लेकर v sine theta तक चेंज करेगी। या तो नीचे से फेंकेंगे v sine theta होगी, जीरो हो जाएगी, और ऊपर से छोड़ेंगे जीरो से गिरेगी, यानी यहां से छोड़ा और नीचे से गिरेगी v sine theta. तो इसको जो है अगर प्रोजेक्टाइल में हम लोग इसको समझने की कोशिश करें, प्रोजेक्टाइल में अगर हम लोग इसको समझें तो हम ये कहेंगे कि यहां से अगर किसी चीज को फेंका तो इसकी स्पीड जो हम लोग ने यहां पर फेंकी तो यह हम लोगों की v sine theta इसकी वर्टिकल स्पीड थी, यहाँ पर जो फाइनल वेलोसिटी हो गई वो जीरो हो गई, और जब ये वापस आई तो इसकी vertical speed v sine theta से ही आके टकराएगी। और अगर हम लोग इसको देखें तो यहाँ से यहाँ जाने में जो टाइम लगा वो टी वन है, और जो यहाँ से यहाँ जाने में टाइम लगा टी टू लगा, और दोनों टाइम हमारे इक्वल कहलाएंगे। क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं। तो ये वन डी मोशन की तरह आप इसको ट्रीट करोगे तो इससे जो है आप लोगों के लिए समझना आसान हो जाएगा।
तो आप लोगों ने ये कर लिया। अब इसके बाद क्या करना है हम लोगों को, टाइम ऑफ फ्लाइट हम लोगों को बताना है। तो मैं आप लोगों से अगर पूछूँ कि अगर हम लोगों ने आ, फेंका है, जी एक्सेलेरेशन है, तो हम लोग अगर टाइम निकालें v equals to u plus a t से निकालो, ऐसे करो v equals to u plus a t, ठीक है। तो फाइनल वेलोसिटी हमारी क्या हुई, जीरो हो गई। इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, v sine theta, acceleration के अगेंस्ट गए थे जी, टाइम लगा था टी, यानी कि नीचे से फेंका v sine theta से और इतनी ऊंचाई तक जाने पर वो हमारी स्पीड उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई और टाइम लगा टी। ये हम लोगों ने इक्वेशन लिखी। अब इसको जरा आप लोग सॉल्व करें तो टाइम आपका निकल कर आ गया है v sine theta upon g. अब जाहिर सी बात है यहां से ऊपर गया, अब ऊपर से फिर नीचे आएगा, जब ऊपर से नीचे आएगा तो जो टोटल टाइम होगा वो हमारा इसका टू टाइम्स हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा two v sine theta by g. तो टाइम ऑफ फ्लाइट का हमारा फॉर्मूला निकल कर आ जाता है, क्या निकल गया, two, two T, two v sine theta upon two g. तो ये हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट हमारा निकल कर आ जाता है। क्लियर है? तो वर्टिकल मोशन से हम लोग दो चीज निकाल सकते हैं, एक हम लोग वर्टिकल हाइट निकाल सकते हैं और हम लोग टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। और वेलोसिटी का कैसे वेरिएशन होता है इस चीज को भी हम लोग समझते हैं। अगर मान लो मैं आपसे पूछूं कि यहां पर हमारी वेलोसिटी कितनी है, आ, अगर यहां पर वर्टिकल वेलोसिटी क्या v sine theta होगी? नो, यहां पर v sine theta नहीं होगी, कम हो जाएगी। एक वक्त आएगा यहां पर जाते जाते आते आते कम होते होते फाइनली जीरो हो जाएगी, यानी कि वर्टिकल कंपोनेंट बिल्कुल जीरो हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट <coughs> रहता है। क्लियर है? यहाँ टाइम ऑफ फ्लाइट हमारा ये निकल कर आ गया है। तो ये चीजें हो गई। अब हम लोग बात करते हैं दूसरे मोशन की, यानी कि यहां पर हम लोगों ने वर्टिकल मोशन को स्टार्ट करा था। अब हम लोग जो है क्या करने जा रहे हैं, अब हम लोग हॉरिजॉन्टल मोशन को जरा इसमें स्टडी करते हैं, हॉरिजॉन्टल मोशन को, ठीक है। जिस तरह से वर्टिकल मोशन को हम लोगों ने हॉरिजॉन्टल उसमें हटा दिया और वर्टिकल को स्टडी करा, बिल्कुल उसी तरीके से हम लोग हॉरिजॉन्टल को ऐसे स्टडी करेंगे। तो ये हॉरिजॉन्टल को हम लोग इस तरह से स्टडी करेंगे, इसको हम लोग ये यूं मानेंगे, बस सेम टू सेम, ये दोनों हमारे इक्विवेलेंट है। यहाँ पर हमारा इस तरफ इस डायरेक्शन में एक्सेलेरेशन हमारा कितना है, एक्सेलेरेशन हमारा जीरो है, ठीक है। तो जब एक्सेलेरेशन जीरो है और ये डिस्टेंस हमारी आर है, इसको हम लोगों को निकालना है, ठीक, रेंज, और एक्सेलेरेशन जीरो है, तो ये वाली जो हमारी वेलोसिटी थी आप लोगों ने देखा ही होगा, ये हमारी वेलोसिटी कितनी थी, v cos theta थी, और टाइम यहां से यहां जाने में कितना लगा है, और आप लोग देख कर आए भाई जो यूं करके वर्टिकल मोशन में यहां से यहां आने में जो टाइम लगा, तो हॉरिजॉन्टल मोशन के हिसाब से जो टाइम ऑफ फ्लाइट रहेगी वो तो सेम ही रहेगी ना, तो यहां पर भी टाइम टी लगेगा। अगर मैं आर की बात कहूं तो आप सिंपली कह दोगे अरे आर तो v cos theta into t होता है, हम कहेंगे बिल्कुल ठीक। तो आर आप क्या लिखोगे, v cos theta into t. T आप लोगों ने क्या लिखा था याद है आप लोगों को, v cos theta into आ, होगा two V sine theta upon G लिखा होगा आप लोगों ने, ठीक है। तो इसको एक काम कर सकते हैं, वी स्क्वायर बाई जी इधर लिख दो और इसको इधर लिख दो, two cos theta sine theta, ये हमारा साइन टू थीटा के बराबर हो जाता है, तो ये हमारा आ जाता है V square sine two theta by G. हम लोग को फॉर्मूले में कंफ्यूजन होती है कि भाई टू थीटा कहाँ लें, जी कहाँ लें, टू जी कब लेंगे, तो ये सब कुछ बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, याद करने की जरूरत ही नहीं है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर जी कब लेना है, टू जी डिवाइड में किस में लेंगे, थीटा कब लेंगे, टू थीटा किस में लेंगे, वी स्क्वायर कब लेंगे, वी स्क्वायर कब नहीं लेंगे। ये जब कंफ्यूजन अगर होती रहेगी जब तक आप ये प्रोसेस को नहीं सीखोगे। एक बार प्रोसेस सीख गए, वर्टिकल मोशन से आप निकाल लिया, आपने एच मैक्सिमम निकाल सकते हो, वर्टिकल मोशन से आप टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल सकते हो और हॉरिजॉन्टल मोशन से आप रेंज निकाल सकते हो। ये काम आप कर सकते हो। अच्छा, हर क्वेश्चन एक जैसे नहीं होते हैं, कभी-कभी हम लोग यहाँ से किसी ऊंचाई से हम लोग यहाँ मान लीजिए यहाँ पर खड़े हैं, यहाँ से हम लोगों ने किसी चीज़ को फेंका, सपोज करिए यहाँ से हम लोगों ने इसको फेंका, ये यूं गई और इस तरह से आ गई। अब मैं आप लोगों से पूछूं कि इसमें टाइम ऑफ फ्लाइट क्या है, अब आप यहाँ पर हमारे जो प्रोसेस है वो बदल जाएगा टाइम ऑफ फ्लाइट, और मैं कहूँ कि ये रेंज यहाँ से यहाँ तक कितनी होगी, ये भी सारी चीज़ें बदल जाएंगी। तो ये जो है Projectile Motion का जो ये ड्राइव करने का मैंने तरीका आप लोगों को बताया है, ठीक है, तो ये अगर आप इसको फॉलो करोगे तो 101% आप Projectile Motion के बहुत अच्छे प्रॉब्लम्स कर ले जाओगे। तो मैं उम्मीद करता हूं प्रोजेक्टाइल को कभी भी आप सॉल्व करोगे, इसको आप प्रोजेक्टाइल को कभी भी आप सॉल्व करोगे तो बेटा याद रखना Projectile Motion को आप दो इक्विवेलेंट टू टू मोशंस, ठीक है, इक्विवेलेंट टू टू मोशन, दो मोशंस को आप कर सकते हो। एक हमारा कौन सा मोशन होता है, एक हमारा हॉरिजॉन्टल होता है जो कि हमारा मोशन अंडर आ, नहीं, एक हॉरिजॉन्टल होता है और एक हमारा वर्टिकल होता है। हॉरिजॉन्टल वाला तो कांस्टेंट वेलोसिटी वाला होता है, यानी कि आ, और ये हमारा वर्टिकल होता है, ठीक है, यानी कि वेलोसिटी ये एक्सेले वही मूवमेंट अंडर ग्रेविटी, और जो हॉरिजॉन्टल वाला क्या होता है उसमें वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है। अच्छा सर वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है तो क्या इसका मतलब वेलोसिटी इसकी कांस्टेंट रहेगी, यानी कि यहां से यहां अगर हमारा एक्सेलरेशन इस तरफ कोई एक्ट कर रहा है, ये बताइए आप लोग, नो एक्सेलरेशन एक्ट, तो यहां पर अगर आपकी वेलोसिटी यहां पर कितनी थी, we cos theta थी, तो यहां पर आप देखोगे यहां पर भी we cos theta होगी, मैक्सिमम पॉइंट पर देखोगे we cos theta होगी, यहां पर भी we cos theta होगी, यानी कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी चेंज नहीं होती है क्योंकि कोई एक्सेलरेशन एक्ट नहीं कर रहा है। वेलोसिटी को कम या ज़्यादा करना ये एक्सेलरेशन का काम होता है। ये न्यूटन्स का जो पहला नियम है वो आप लोगों ने पढ़ा होगा, उसी की ही यहाँ पर ये बात हो रही है। क्लियर है? तो Projectile Motion को हम लोग को इक्विवेलेंट टू दो मोशन मानना है, और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, और उनको क्या करना है, और उनको ट्रीट सेपरेटली, यानी और उनको सेपरेटली अलग-अलग करना है, तभी आपके लिए प्रोजेक्टाइल बहुत ही ईजी हो जाएगा अगर आप लोग ये करेंगे, ठीक है। अब जैसे कि मैंने एक क्वेश्चन की शुरुआत कर दी थी, तो कहीं ना कहीं हमको लगता है उसी से ही हम लोग स्टार्ट करें अपने डिस्कशन को। सपोज करो ये हम लोगों ने क्या करा, ये हम लोगों ने कोई एच हम लोगों ने ले लिया है, ठीक है, ये हम लोगों ने कोई एच ले लिया है और यहाँ पर हम लोगों ने एक प्रोजेक्टाइल को ऐसे इस तरह से फेंका है, ठीक है, डन। और ये हम लोगों का, ये हम लोगों का जाहिर सी बात है थीटा है, और ये हम लोगों का v cos theta हो जाएगा और ये हमारा v sin theta है, यानी कि उसने v दे रखा था और थीटा दे रखा था, इतनी चीजें दे रखी थी। एक खास बात उसने ये दे रखी थी कि भाई ये h है हमारा, ये जो ऊंचाई है जिस प्लेटफॉर्म से हम लोगों ने इसको फेंका है इसकी ऊंचाई h है। अब वो पूछ रहा है कि मैक्सिमम हाइट, यानी कि ये जो h maximum है ये कितनी होगी, कितनी ऊंचाई तक जाएगा, और उसके साथ साथ पूछ रहा है ये रेंज कितनी होगी, और पूछ रहा है टाइम ऑफ फ्लाइट, यानी कि वो क्या पूछ रहा है एच मैक्सिमम क्या होगा, वो पूछ रहा है रेंज हमारी क्या होगी, वो पूछ रहा है टाइम पीरियड क्या होगा। कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बिल्कुल आसानी से कर लेंगे। देखिए हम लोगों ने किसी को यहां से मैं उछालूं और v sin theta से मैं इसको अगर उछालूं, ठीक है, मैं किससे उछालूं, v sin theta से। V sin theta से अगर किसी चीज को उछाला जाए ये कितनी ऊंचाई तक जाएगा, मैं इसका अगर आपसे कहूं कि h बताओ तो आप कहोगे बिल्कुल सिंपल है, फाइनल वेलोसिटी इसकी जीरो हो गई है, v, v fine v, v कह दो इसको और इसको u मान लो, तो आप कहोगे बिल्कुल सिंपल है, v is equal to u plus, या ला नहीं, uh, ये नहीं, s is equal to u t plus half a t square लगेगा, s is equal to u t plus half g t square, ठीक है। तो यहां पर हमको लगता है इससे नहीं, इससे करेंगे v square u square plus two g h, इससे करेंगे तो सही से आएगा, ठीक है। और यहां पर हम लोग का हो जाएगा माइनस, क्यों माइनस, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों का उसकी ग्रेविटी के अगेंस्ट हम लोग जा रहे हैं, ठीक, डन। तो यहां पर हम लोग का हो जाएगा final velocity zero, initial velocity v square sine square theta और माइनस टू जी एच। तो एच हमारी जो निकल कर आ जाएगी v square sine square theta by two g. और पीछे आप लोग देख कर भी आ रहे हैं, तो एच मैक्सिमम जो हमारी निकल कर आई है वो हमारी निकल कर आई है v square sine square theta by two g. लेकिन वेट अ मिनट, ये जो हम लोगों ने निकाली है मैक्सिमम हाइट, ये तो हम लोगों ने यहां से निकाली है ना कि भाई ये हमारा एच ऊंचाई का है, यहां से अगर हम लोग इसको फेंकेंगे v sin theta से, ये कितनी ऊंचाई तक जाएगा, तो ये हमारा जाएगा, ये कितनी ऊंचाई तक जाएगा, ये हमारा जाएगा v square sine square two theta by two g, ठीक, डन। अगर मैं अब आप लोगों से पूछूं कि भैया एच मैक्सिमम क्या होगा, तो इसका जवाब देना कितना आसान है कि सर एच होगा और उसमें v square sine square theta upon two g जोड़ देंगे। तो देखा वर्टिकल मोशन से करने से कितना आसान हो गया। अगर वर्टिकल मोशन को ट्रीट नहीं करोगे तो ये क्वेश्चन आप लोगों को टफ लगेगा कि अरे यार ये तो बहुत ही टेढ़ा क्वेश्चन है। क्लियर? या मैं उम्मीद करता हूं यहां तक आप लोगों को सारी बातें क्लियर होती जा रही है। एच मैक्सिमम आ गया, ठीक है, डन। अब सवाल आता है कि यहां से यहां फेंकने में टाइम कितना लगा, तो टाइम लगा है टी वन।
ठीक है। आ, तो टाइम कितना लगा, टी वन, तो टी वन हमारा हो जाएगा, आ, टाइम लगता है हमारा टी वन यानी कि you by जी, तो यानी कि v sine theta by g. Clear, कोई कंफ्यूजन की बात तो नहीं है। V sine theta by g ये हमारा टाइम टी वन लगा। अब हम लोगों का टी वन आ गया। अब जरा इस चीज को समझिए, ये जो हमारा मोशन है अगर हम लोग इसको देखें तो ये हमारा जो मोशन है वो कुछ इस तरह से है, ठीक। तो यहां पर मैंने पहले बता चुका हूं कि सिमेट्रिक होता है टी वन और ये टी टू, तो यहां पर T one not equal to T two है। तो टी वन तो आप लोगों ने पीछे से यहां से निकाल लिया, टी वन यहां से जब ऊपर फेंका। अब हमारा केस ये हो गया है कि ऊपर जब बॉल पहुंच गई या कोई भी चीज आप लोगों ने फेंकी है वो अब नीचे गिरेगी। तो अब आप ये बताइए एच बराबर आपका एच कितना है, एच मैक्सिमम, एच मैक्सिमम हमारा है h plus v square sine square theta by two g. इस उससे जो है जब हमारी ये गिरेगी तो अब आप ये बताइए कितना टाइम लेगी वो नीचे पहुंचने में, यानी कि फाइनल वेलोसिटी उसकी कुछ भी हो, यानी कि इनिशियली यहां से इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है ना, छोड़ रहे हैं, तो हमारा जो हम लोग का फॉर्मूला होता है एस बराबर U T plus half G T square, gravity के साथ हो रहा है काम तो बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एस हम लोग का कितना है, एच मैक्सिमम और इनिशियल वेलोसिटी हम लोगों की जीरो है तो जीरो लिखेंगे, प्लस हाफ जी तो जी होता है, और टी टू यहां पर टाइम ऊपर से नीचे वाले को हम लोगों ने टी टू माना है तो टी टू मानेंगे, इसको निकालना है हम लोगों को। एच मैक्सिमम आप यहां से लिखो h plus v square sine square theta by two g बराबर g by two T T square, तो टी टू स्क्वायर बराबर two h plus v square sine square theta by g, ठीक है। और जी हमारा यहां पर है तो जी हमारा डिवाइड में आ जाएगा अपॉन, अपॉन जी और यहां पर जी स्क्वायर, ठीक है। तो टी टू जो हमारा निकल कर आ रहा है वो आ रहा है two h by g plus v square sine square theta by g square, ठीक है, डन। आ, ये हमारा वो भी अंडर रूट में ये हमारा ये निकल कर आ रहा है टी टू। तो टी वन आ गया, टी टू आ गया, तो टी वन आपको पता है। अब टाइम ऑफ फ्लाइट अगर आप लोगों से पूछा जाए, टी वन आप लोग निकाल चुके हो, v sine theta upon g आया था, तो आप लिखोगे v sine theta upon g plus under root two h upon g plus v square sine square theta by g square. देख रहे हैं कितनी सिंपल तरीके से हो जा रहा है, टाइम ऑफ फ्लाइट भी निकल कर आ गया। अब तो बहुत ही सिंपल बचा रेंज का निकालना। रेंज हमारा कितना होता है, v cos theta into t, तो v cos theta आप यहां पर लिखोगे और जो टाइम ऑफ फ्लाइट हमारा निकल कर आया है v sine theta upon g plus v sine theta upon g plus under root two h by g plus V square sine square theta by G square, ये हमारा निकल कर आ गया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आई हैं। तो यहां पर जो फिर से एक बार मैं रिपीट करूं, अगर आप हॉरिजॉन्टल को अलग करोगे तो और वर्टिकल को अलग करोगे तो आप लोगों के लिए Projectile Motion एकदम हलवा हो जाएगा और चकाचक एकदम कर ले जाओगे, ठीक है। हॉरिजॉन्टल को अलग, वर्टिकल को अलग। हॉरिजॉन्टल वाले में नो एक्सेलेरेशन, कोई एक्सेलेरेशन नहीं लगता है और कोई एक्सेलेरेशन नहीं लगता है। और क्या होता है खास बात, नो एक्सेलेरेशन, और हम लोग इससे निकालते हैं रेंज, ठीक है, डन। और यहां पर हम लोग वर्टिकल में क्या करते हैं, वर्टिकल में हम लोग निकालते हैं एच मैक्सिमम, वर्टिकल में हम लोग निकालते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट, वर्टिकल में हम लोगों का होता है मोशन अंडर ग्रेविटी, यानी कि काइनेमेटिक्स में आ, जो, जो मैंने कहा नहीं था कि भाई थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स घर से होमवर्क कर लेना, वो मैंने इसीलिए कहा था कि मोशन अंडर ग्रेविटी अगर थोड़े बहुत इसको कर लो जो लोगे, ये मोशन अंडर ग्रेविटी को होमवर्क में दिया था, तो जिन बच्चों ने अभी तक नहीं करा है वो थोड़ा सा सीख लें। अब जैसे हम लोग तो डायरेक्ट इसको कर देते हैं कि टाइम पीरियड इसका ये है, इस तरह से डायरेक्ट फॉर्मूला तो याद हो गए कि बार बार हर बार उसी का निकलता है, तो कुछ चीजें तो याद ही हो गई हैं। समझ में आ रहा है? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आ रही हैं यहां तक, ठीक है, डन आए आप सभी लोगों को, ठीक है। अब जैसे कि मैं यहां पे कहूं कि भाई मैंने यहां से फेंका, अब मैं यहां पे कहूं कि मैंने यहां से फेंका, आ, वही वही we velocity से फेंका, और ये जो हमारा एंगल यहां पर बना रहा है ये हमारा है, आ, मैंने कहा कि ये हमारा एंगल है थीटा, डन। और एक खास बात मैंने कही कि ये यहां से यहां तक जा रहा है, देखिएगा जरा, ये जा रहा है, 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 और ये जाके गिरता है सामने वाली किसी बिल्डिंग में, ठीक है। ऐसे मान लो कोई बिल्डिंग की छत पर जाके ऐसे कोई गिरती है, और बिल्डिंग की छत है हमारी एच। अब इसमें बताना है कि यह हमारा कितना निकल कर आएगा। अगर आप ये हमारी, आ, ये हमारा मतलब जहाँ पे ये खा, टीप खा रहा है वो हमारा कितनी दूरी पर होगा, ठीक है, आर ये यहाँ तक कितना होगा, ठीक है, डन। हमारा टाइम कितना लगेगा, मैक्सिमम दूरी कितनी होगी। बहुत आसान है करना, we sine theta से लगाएंगे, एच मैक्सिमम में तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, टी वन में हमारी कोई दिक्कत नहीं आएगी, टी वन टी टू हम लोगों ने बराबर मान लिया था, लेकिन यहाँ पर टी टू में बराबर नहीं मानेंगे। यहां से लेकर मैक्सिमम हाइट पता है, एच पता है, तो इतनी हाइट निकाल लेंगे। इतनी हाइट के लिए कितना टाइम ऊपर से नीचे आने में लगेगा, तो वही फिर बात आ गई कि काइनेमेटिक्स के अगर प्रॉब्लम्स आप लोगों ने सॉल्व करे होंगे तो ये सब तो फटाफट एकदम चुटकियों में हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि यहां तक सारी चीजें आप लोगों को क्लियर है, Projectile Motion अच्छे से समझ में आ रहा है। अच्छा, कुछ चीजें और बता दूं मैं, रेंज की अगर मैं बात करूं तो रेंज का हमारा फॉर्मूला क्या होता है, रेंज का फॉर्मूला होता है हमारा V square sine two theta by G. अच्छा, मैक्सिमम कब निकलेगा? जैसे जेवलिन थ्रो नहीं होता है, जेवलिन थ्रो, तो जेवलिन थ्रो हम लोग अलग-अलग एंगल से फेंक सकते हैं। हम लोग 30 डिग्री से फेंक सकते हैं इसको, 45 से फेंक सकते हैं, 60 से फेंक सकते हैं, 75 से फेंक सकते हैं, 15 से फेंक सकते हैं। तो अलग-अलग एंगल से हम लोग फेंक सकते हैं। सबसे दूरी पर कब जाएगा? तो सबसे दूरी पर जाता है 45 डिग्री से जब हम लोग यहाँ पर फेंकते हैं, ठीक है। 45 डिग्री से क्यों जाता है जरा समझिए। आर को मैक्सिमम होना पड़ेगा, यानी कि रेंज हम चाहते हैं मैक्सिमम हो, तो इसके लिए क्या होना पड़ेगा, V square sine two theta by g को मैक्सिमम होना पड़ेगा। अब we square maximum हो नहीं सकता, वो तो हर क्वेश्चन के लिए अलग अलग होगा, जी हमारा फिक्स होता है, तो साइन टू थीटा को मैक्सिमम होना पड़ेगा। साइन और कॉस ये सब लोगों की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, याद रखना वन होती है। साइन टू थीटा को हम लोगों को कितना होना पड़ेगा, वन होना पड़ेगा, तो टू थीटा हमारा नब्बे डिग्री आ जाएगा, तो थीटा हमारा जाहिर सी बात है पैंतालीस डिग्री आ जाएगा। तो पैंतालीस डिग्री पर हमारा क्या होगा, मैक्सिमम रेंज होती है। ये सारी चीजें मालूम होंगी, बेसिक सी चीजें ट्वेल्थ में आप लोगों ने पढ़ी होंगी, फिर भी मेरा काम था कि मुझको लगा कि चलो ठीक है बच्चों को बता दो, तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन की बात तो नहीं है। <clears throat> Done. अच्छा, कुछ चीजें मैं आ, कुछ ऐसा ही आ, एक काइंड ऑफ प्रॉब्लम आप लोगों के लिए मैं दे दे रहा हूँ, सिंपल सी हैं, और बाकी अच्छी प्रॉब्लम्स आप लोग ढूंढ लेना या फिर टेलीग्राम के ग्रुप में जुड़ जाओ तो मैं खुद देने की कोशिश करूंगा, तो ये काम कर लेंगे आप लोग, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं इस Video के बाद आप लोगों को प्रोजेक्टाइल तो एकदम क्लियर हो गया होगा। The speed of projectile at its, the speed of projectile at its maximum height is half of its initial speed. The angle of projection is कितने डिग्री हमारा होगा, ये आप लोग बता सकते हो। इसका आंसर जो है ट्राई करना 60 डिग्री आएगा। बहुत सिंपल है भाई। इसमें क्या करना है, मैक्सिमम पर हमारी हाइट कितनी होती है, अच्छा बताओ, जब सबसे ऊपर होता है तो कितनी होती है, वर्टिकल, वर्टिकल वाली जीरो हो जाती है, बचती क्या है, खाली हॉरिजॉन्टल, वो होती है you cos theta, ठीक। अब वो कह रहा है वो जो शुरुआत में फेंका था उसकी आधी होती है, यानी कि you by two होती है। सिंपल से निकल कर आ गया कॉस थीटा बराबर वन बाई टू, थीटा बराबर हमारा साठ डिग्री आ गया। क्या करना है, सिंपल से एकदम क्वेश्चन है, ठीक है, समझ में आ गया ये क्वेश्चन, डन। ऐसे ही सिंपल सिंपल तरीके के मैंने एक आध चीजें मैं बता दे रहा हूँ, बाकी चीजें आप लोग कर सकते हैं अच्छे से, ठीक है। एक एक और थोड़ा सा लिख लो ऐसा ही समझने के लिए, ताकि आ, कुछ एक आध प्रॉब्लम करा देने चाहिए तो उससे समझ में आ जाए। बाकी हम लोग जो है जब इसकी प्रॉब्लम्स लगाएंगे तब हम लोग अच्छे से सब करेंगे। अभी हम लोग बीच बीच में क्या करेंगे, आ, अभी तो lecture वन में हम लोगों ने लिया, lecture टू, बीच बीच में हम लोग प्रॉब्लम्स के भी सेशन लिया करेंगे, जिसमें आप लोग बहुत सारी प्रॉब्लम्स आप लोगों की सॉल्व हो जाएंगे। तो आप लोग का सपोर्ट अगर बना रहा तो डेफिनेटली हम लोग mechanics को आगे लंबे पर ले जाने वाले हैं, ठीक है। Mechanics हम लोग कंप्लीट करेंगे अच्छे से, और तो आप लोग का सपोर्ट बिल्कुल बना रहेगा, तो हम लोग अच्छे से इसको करने वाले हैं। <coughs> The angle of projection of the projectile is कितना होगा ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन में लिख दे रहा हूं मैं, tan inverse one, tan inverse two, tan inverse four, sixty degree. तो ए बी सी डी, इसको आप लोग ट्राई करेंगे, आंसर हमारा सी आएगा। कर लेना, अच्छा सा क्वेश्चन है। हाइट और रेंज को बराबर करना है, कुछ नहीं करना है। हाइट का फॉर्मूला लगाओ, हाइट का क्या, हाइट बराबर रेंज रखना है, तो U square sine square theta by two G, और इसको बराबर कर देना है U square sine two theta by G से। तो यहाँ पर sine square theta by two और sine two theta by two, ये हमारा निकल कर आएगा। इसको सॉल्व करोगे टू उधर चला जाएगा और ये साइन इधर two sine theta cos theta हो जाएगा, तो फोर साइन थीटा, ये, ये वाला दो इधर जाएगा, four sine theta cos theta, sine theta sine theta cancel, तो साइन थीटा इधर कॉस थीटा इधर, भेजोगे टेन थीटा, टेन थीटा बराबर चार आ जाएगा, तो थीटा बराबर टेन इनवर्स फोर। फटाफट ये सब फालतू क्वेश्चन है, ऐसा ही कर लो। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि Projectile Motion को काफ़ी अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की है और आप लोगों का इस Video के बाद Projectile Motion तो काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गया होगा, और जो भी डाउट्स और जो कुछ भी चीज़ें रहती हैं इस Video से मेरे हिसाब से हो जाना चाहिए, ठीक है। बाकी कुछ दिक्कत होगा तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाओ, तो टेलीग्राम के ग्रुप्स के लिंक वगैरह, आ, हम लोग दे देंगे, तो वहाँ पर आप लोग डिस्कस कर सकते हो, तो वहाँ पर हम लोग जो है देख लेंगे, ठीक है, डन। और कुछ इस कोर्स से रिलेटेड बात करनी है, कुछ याद करने तो मुझको अभी तो फिलहाल ऐसा कुछ नहीं, बस यही है कि अब जो है आगे Projectile Motion हो गया, अब हम लोग न्यूटन लॉज ऑफ मोशन और वही linear momentum conservation, centre of mass और NLM, linear momentum conservation, centre of mass, collisions और ये सब करेंगे, velocity and acceleration in different coordinates, इनको करने की कोशिश करेंगे। और फिर उसके बाद हम लोग वर्क पावर एनर्जी पढ़ेंगे, सर्कुलर मोशन को देखेंगे, फिर रोटेशन को अच्छे से पढ़ेंगे, ग्रेविटेशन, सेंट्रल फोर्स मोशन, और फिर हम लोग जो है फ्लूइड डायनामिक्स हो गया हमारा सिलेबस। इस तरह से हमारे लेक्चर्स आते रहेंगे, वेट करिए, देखिए हमारे कितने लेक्चर्स बनते हैं। तो I hope कि आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगी, पसंद आई है, तो Video को आप लोग लाइक ज़रूर कर दें अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे, अ, इस Video को लाइक नहीं करा है, और अगर चैनल को <clears throat> सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट कर लें, क्योंकि आगे के जो क्लासेस आएंगी उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। और lecture 1 जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है वो lecture 1 देख लो, और जो जो अपलोड हो गए हों आगे के लेक्चर वो देख लो। तो ये हमारा lecture 2 था Mechanics का, ठीक है। चलो ठीक है, डन, एंड करते हैं। Bye everyone, take care, thank you, जय फिजिक्स।